बोश्पूरी की हो जाएगी साफ सुत्री छवी बॉलिवुट के बाद अब भोश्पूरी इंडस्ट्री पर भी लोगों की नजरे हैं और भोश्पूरी गानों में बढ़ती अश्लेलता खुले कर कई लोग शिकायत भी कर चुके हैं इन दिनों भोश्पूरी में ऐसे गानों की बहार आई हुई है जो इस भाषा की संस्कृती पर सीधे चोट करती है तमाम शिकायतों के बाद भी इस पर कोई एक्शन नहीं लिया जाता लेकिन अब अभिनेता से नेता बने भाजपा सांसद रवी किशन इस पर बड़ी चोट देनी की तैयारी कर रहे हैं बता दे कि संसद रवी किशन खुद भी भोजपूरी फिल्मों के सूपर स्टार रह चुके हैं हाल ही में उन्होंने एक सम्माद दाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि कुछ लोग भोजपूरी गानों में अश्लेलता का इस्तेमाल कर भाषा की छवी धूमिल कर रहे हैं इसलिए आप वो इस मामले को संसद में उठाएंगे दरसल रवी किशन ने मेडिया से बात करते हुए कहा कि भोजपूरी एक हजार साल पुरानी भाषा है और यहाँ इसे 25 करोन लोग बोलते हैं कुछ लोग भोजपूरी गानों में अश्लेलता का इस्तेमाल कर इस भाषा की छवी धूमिल कर रहे हैं मैं इसके खिलाफ संसद में कड़े कानून की मांग करूंगा और विशेस रूप से भोजपूरी भाषा के लिए उत्तर प्रिदेश में सेंसर बोर्ट गठित करने के बारे में मुख्यमांत्री योगी आदित्यनाथ से चर्चा करूंगा आपको बता दें कि इससे पहले रवी किशन ने पडोसी देशों से मादक पदार्तो यानि कि ड्रग की तसकरी और फिल्म दोग से जुड़े लोगों की ओर से इसके सेवन को लेकर NCB की ओर से की जा रही जाच का मुद्धा लोकसभा में उठाया था और इस दिशा में कड़ी कारवाई की मांगी थी हाला कि रवी किशन के इस बयान के बाद काफी बवाल भी हुआ था संसत में जया बच्चे ने उस पर थाली में छेट करने का आरोप लगाया था और कई बॉलिवूड हस्तियों ने भी रवी किशन के बयान की निंदा की थी लेकिन अब देखने वाली बात होगी कि रवी किशन के इस प्रयास को किसका साथ मिलता है और भोजपूरी से अश्टलेलता को कब खत्म कर पाते हैं पंजाब की इसरी ग्रूप नई दिल्ली पंजाब की बात है